और साजिश में आज इरान की सबसे खतरनाक मिसाइल की बात होगी इरान की एक मिसाइल ने पूरे यूरोप में देश्चत पहला रखी है ये वो मिसाइल है जिसे बदला लेने वाली मिसाइल भी कहा जाता है रिपोर्ट है कि अगले कुछ दिनों में इस मिसाइल का बटन वेलादमीर पुतिन के पास होगा और फिर उनके टारगेट पर होगा युक्रेन का हर वो अड़ा जो अभी तक खुद को सुरक्षित महसूस करता रहा है जब इरान की ये मिसाइल फायर की जाती है तो तस्वीरें ऐसी होती है जब इरान की ये मिसाइल अपने टारगेट पर गिरती है तो धमाका ऐसा होता है अब यही मिसाइल रूस पहुँचने वाली है और समझ लीजिए कि इस मिसाइल को लेकर बात पक्की हो गई है ये है इरान की फत्य वन वन जीरो मिसाइल अमेरिका इसकी दहशत जानता है इस्रेल इसका खौफ समझता है और अब इसी मिसाइल के जर्ये पुतिन योक्रेन को डराना चाहते है रिपोर्ट यह है कि इरान की ये मिसाइल रूस पहुँचने वाली है और ऐसा अक्टूबर में ही हो सकता है फतेव वन वन जीरो को टेस्ट हुए पूरी दुनिया ने बहुत देखा है अब इसकी असली हमले वाली लॉंचिंग भी दुनिया जल्दी देखेगी ऐसा क्यूं होगा इसकी बारे में वाशिंटन में मौजूद इंस्ट्यूट ओफ स्टडी ओफ वार ने बहुत साफ साफ बात बता दी है 18 अक्टूबर को इरान पर संयोक्त राश्वी की तरफ से लगे मिसाइल और डून बेचने की पाबंदी खत्म हो रही है और उसके बाद इरान अपनी मिसाइल और डून खुलम खुला बेच पाएगा अब सवाल है कि आखिर ये कैसी तै हुआ कि ये मिसाइल रूस खरीदेगा तो जवाब है कि 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हाला कि जो तस्वीर सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की मिसाइल देखने तहरान आए इरान ने उनके सामने अपने एक एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को ये उक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरो स्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटियर जन्रल आमेर अली हाजी जादे साथ साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है इसमें सबसे खास रही फत्य वन वन जिरो मिसाइल सरगेई शोईगो ने इस मिसाइल को बहुत गोर से देखा उन्हें बताया जिया कि ये कितनी खातरनाक और सकीत मिसाइल है और ऐसे हथियार से गूस जेलन्सकी के बड़े बड़े अट्टों को मिट्टी में मिला सकता है सरगेई शोईगो इस मिसाइल को देखकर काफी खुश हो अब इससे ये बात साफ हो रही है कि 18 तारीक को जब इरान की मिसाइल सेल पर पाबंदी हटे तो इसका सबसे बड़ा फाइदा रूस को ही होगा और सबसे बड़ा नुकसान सिर्फ योकरेन को नहीं होगा ये बात भी तै फत्य है 110 मिसाइल को लेकर डर इतना जादा क्यूं है क्यूं है इतना जादा खौफ क्यूं इरान और रूस के दुश्मन बहुत जादा घबराए हुए है इसकी बहुत सी बारीक बाते हैं आपको एक एक करके बताते है क्यूं इतना जादा खौफ इस टैक्टिकल शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल को लेकर है इरान की ये मिसाइल 300 किलोमेटर की रेंज तक हमला कर सकती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर है और 300 किलोमेटर की रेंज में जो भी इसके दारे में आए उसे नेस्त नाबूद कर देगी उसे तबाह कर देती है यानि की शॉर्ट रेंज मिसाइल जरूर है ये शौर्ट रेंज मिसाइल होने के नाते कम दूरी के टागेट पर बहुत बड़ी तबाही मचा सकती है साड़े तीन हजार किलो भाली इस मिसाइल में 500 किलो ग्राम का वारेड है ये साड़े तीन हजार की किलो की जो मिसाइल आप देख रहे हैं फतह 1110 500 किलो का वारेड ले जाने में सक्षम है ये यानिकि जहाँ ये मिसाइल गिरती है वहां 500 किलो वाले बं का धमाका होता है जो सिर्फ और सिर्फ अपने साथ तबाही लेकर आता है यह अपने target के 3 मीटर के दाएरे में गिरती है और एक ballistic missile का इतना जादा सटीक होना यकीन मानिये बहुत बड़ी बात है यह missile Middle East में अमारिका के खत्रे को देखते हुए बनाई गई थी और यही बात है जो पुतन को बहुत जादा इस फते 1110 missile के बारे में पसंद आ गई है जादी सेना को खदेरने में सक्षम है फते 1110 वाकई बहुत खदरनाक missile है इस missile के नए वर्जन फते 313 इससे पहले अपना practical दिखा चुकी है इसी missile से इरान ने इराप में military base पर हमला किया था ये वही missile है जिससे इरान ने जनरल कासिम सुलेमानी के हत्याखा बदला लिया था फते 313 की रेंज फते 110 से जादा है यही वज़े है कि इरान ने इराप में अमेरिका के military base पर ये missile दागी थी इस missile के धमाकों ने 100 से जादा अमेरिकी फौजियों को जैनी रूप से बड़ी चोट पहुचाई थी जिससे traumatic brain injury भी कहते हैं हमले के बारे में दफसील से जानने के लिए पहले देखिए ये missile क्यों खबरों में है अमेरिका से लेकर यूरप तक मीडिया इसी missile की बात कर रहा है इसराल में भी यही missile चर्चा में है पुतिन ने इरान से फटव 110 को लेकर बात पक्की कर ली है यूकरेन की मीडिया और सरकारी सोर्स भी अब इरान के इस missile को लेकर बहुत ज्यादा दैशत में है इरान की ये missile 2002 में तयार की गई थी इसका निर्मान 2002 में हुआ था और तब से इसके कई वर्जन बनाये जा चुके है इसका एडवांस वन वर्जन जो है वो जादा इस्तिमाल किया जाता है इसका आधूनेक और लंबी रेंज वाला वर्जन 313 है इसकी रेंज 500 किलोमेटर से जादा की है यानि कि 500 किलोमेटर के दारे में जो भी इसके टागेट पर आता है वो खत्म तबाह हो जाता है और इस missile ने खुद को साबित करके दिखाया भी है योक्रेन और एज्रेल के इंटेलिजन्स रिपोर्ट दाबा कर रही है इसकी रेंज 300 किलोमेटर से जादा है जबसे ये बात इरान के दुश्मनों को बता चली है वो घबराय हुए है जबसे ये बात जैलन्सकी को बता चली है वो बहुत दैशत में है अब उनकी एकी देमांड है कि किसी भी तरह युक्रेन की फोच को ऐसे एर देफेंस से लेस्की आचाई जो इरान से मेलने वाली ड्रोन और मेसाइल को काउंटर कर सकी Сьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами Теж призвів до нових перебоїв з електрикою Але це виправляється Відновлювальні роботи тривають तका फोर्मा टरोर ने दास रोसी नीचोग, नवीच जारस कोलो में श्चे नमाएमों दस्ताट्नी किल्किस्टी सिस्टेम पपो जैलन्सकी को ये बात पता चल गई है कि फते 1-1-0 मिसाइल को रोकना महत मुश्किल है पर इसमें अमेरिका भी पूरी तरह फेल साबित रहा है इसमें को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइले दागी थी ये जहां गेरी, वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से जादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सदमा पहुँचा था ऐसी ही मिसाइल पावर से पुतिन लैस होना चाहते हैं जाकि वो जैलन्सकी को वो आला सबक सिखाएं जो इरान ने अमेरिका को सिखाया था ये ना सिर्फ जैलन्सकी के लिए खत्रा है बलकि पश्चे मेश्या में इरान और रूस का एक नया तालमिल तयार कर रहे हैं जिसका नुकसान इस्राइल और अमेरिका दोनों को होगा अब इरान के तेवर समझने है तो आप दो तज़वीरों को बहुत गहर से देखिएगा इरान ने पहले 19 सितंबर को रूस के रक्षामंत्री सरगेई शोईकू को फटव 110 मिसाइल दिखाई और फिर 22 सितंबर को यही मिसाइल अपने बहुत ही खास परेड में दुनिया को भी दिखाई यह काले रंग वाली मिसाइल फटव 110 को देखाने का मकसद है कि इरान और रूस के दुश्मन काबो में रहें सवाल है कि रूस और इरान साथ आए तो जैलेंस्की क्या करेंगे एर डिफेंस तो ठीक है लेकिन ठककर तो बराबर की होनी चाहिए इसलिए जैलेंस्की के ओपरेशन को भी बहुत गोर से समझेगा जैलेंस्की को अब एटकंप्स मिसाइल मिलने जा रही है जो हाइमर्ज जैसे लॉंचर से दागी जाती है इसकी रेंज 300 किलो मिटर होती है अमेरिका से लेकर योकरेंट तक तमाम मीडिया और देश की सरकाने अब इसी मिसाइल की बात कर रही है एटकंप्स मिसाइल पर अमेरिका ने अभी तक खामूशी बनाय रखी थी लेकिन अब वो ये मिसाइल योकरेंट को भीज रहा है अगर जैलन्सकी को ये मिसाइल मिली तो उनके हमले रूस के अंदर तक होंगे और ये युद्ध का दायरा बढ़ाने वाला बड़ा खत्रा हो सकता है अमेरिका को मालूम है कि जैलन्सकी इरान से सप्लाई किये गए शाहिद 136 के आगे लाचार हो चुके है और अगर उन्हें फतेव 110 जैसे मिसाइल मिली तो रूस की फौज कैसे क्यों को रौनते हुए आगे बढ़ जाएगी टो इन्हें अगर्टा लूस्टी कि पुँए वस्यां जलिन की पूस्टी कि लाचाना का था छिरान। स्पर्पतिंग। triviality कि अजया ब Napoa elUSवाष और लेमेंघस सेवां श्तारिव औरीज करेंगे fit , चैसी ब्रेस्ट ऑचिनि जिव इससे पहले एरान के शाहिद 136 ने बहुत बड़ी तबाही मचाई है यह वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह अत्मगाती ड्रोन है इन्हें एरान का कामिखाजे ड्रोन भी कहा जाता है जो योकरेन की पोजिक्शन पर अटाक कर रहे हैं देखा जाए तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसलिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताखत रोस को दी है जब ब्रोन से अटाक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है ये इसका ओरिजनल वीजियो है ब्रोन जब ऐसे गिरता है तो बचने का कोई तरीका नहीं रहता ये स्वाम अटाग यानि एक साथ मधुमक्षियों की दर हमला करते है ये जहां टार्गेट करते हैं वहीं हमला करते है ऐसे ही हत्यारों की सबसे बड़ी प्रयोग शाला बन चुका है योगरे इरान ऐसे युद्ध में एक नई एंट्री है और उसके ड्रोन इरान की ड्रोन पावर को पूरी दुनिया में पैचान दिला चुके है अब बारी फते वन वन जिरो मिसाइल की है जो पुतिन को घजब की पावर देगी इरान के हथियार मिलने से पुतिन को जबरदस्ट फायदा हुआ है जबकि जैलन्सकी को अब बड़े नुकसान का खत्रा समझ में आ गया है क्योंकि अब ब्रोन के साथ रूस के पास इरान की मिसाइल भी आने वाली है पुतिन और इरान की दोस्ती अक्टूबर के महीने में अमेरिका और नैठो को बहुत धक्का पहुचा सकती है इरान से निकाली गई आग अब योकरेन में नए शोले भड़काने वाली है और पुतिन इसके लिए पूरी तरह तयार हो चुके है झाली है